हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? होप आप सब लोग ठीक होंगे। आज मैं बनाने वाली हूँ palak paneer, जो कि बहुत ही टेस्टी बनने वाली है। तो चलो हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक पतीले में जो है मैंने पानी बॉईल होने के लिए रख दिया था। इसमें आधा किलो पालक जो है मैं डाल रही हूँ। हमें इसे बॉईल नहीं करना है, बस थोड़ा सा गर्म हो जाए तो फटाफट इसे हमें निकालना है। तो सारी आधा किलो पालक मैं इसमें डालकर इसे अच्छी तरीके से डिप कर लूँगी और देख सकते हो आप लोग, बस दो मिनट हमें इसमें रखना है। तो चलो दो मिनट हो चुके हैं। ये देखिए, इसे मैंने अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। बस अब हम इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में। ये देखिए, सारी पालक को हम लोग निकाल लेंगे। इसे बॉईल नहीं करना था फ्रेंड्स, मैंने बॉईल नहीं किया है, बस थोड़ा सा गर्म कर लिया है। तो ये देखिए, एकदम ठंडा पानी मैंने एक बाउल में लिया है, एकदम चिल्ड है ये, जैसे कि हम बोल सकते हैं बर्फ़ वाला पानी। फटाफट इस पालक को हम लोग इसके अंदर डाल लेंगे और डालकर इसे दो से तीन मिनट के लिए हम लोग ठंडा होने के लिए रख देंगे। इससे क्या है, कलर जो है बहुत बढ़िया आता है हमारे पालक की सब्ज़ी को। तो चलो इसे दो मिनट बाद दिखाती हूँ। ये देखिए दो मिनट हो चुके हैं। बस अब हम लोग क्या करेंगे, इसे निकाल लेंगे इस पानी में से निचोड़ कर अच्छे तरीके से और एक मिक्सर के जार में सारी पालक को हम लोग डाल लेंगे। तो चलो अब मैं इसे पीसती हूँ। इसी के साथ मैंने इसमें डाले हैं दो हरी मिर्च और थोड़ा सा हम लोग और ठंडा पानी जो है बिल्कुल वो डालेंगे, जितना कि एक कप जितना पानी मैंने इसमें डाला है ठंडा पानी। हरी मिर्च जो है आप अपने हिसाब से तीखा ज़्यादा पसंद करते हो तो और भी ले सकते हो। इसे हम लोग एकदम इसका पेस्ट बना लेंगे बारीक। तो देखिए इसका मैंने एक बिल्कुल बारीक पेस्ट कर लिया है, तैयार कर लिया है। चलो मैं आपको दिखाती हूँ। ये देख सकते हो आप फ्रेंड्स, ये देखिए इस तरह से ये बना लिया है मैंने। तो चलो अब हम इसे बनाते हैं, बहुत ही सिंपल है ये। तो देखिए एक कढ़ाई को मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था। इसमें दो टेबलस्पून भरकर मैं घी डाल रही हूँ। इससे घी से क्या है, टेस्ट हमारा बहुत ज़्यादा अच्छा आता है, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा। और आधा टेबलस्पून ज़ीरा डाला है मैंने इसमें। और इसी के साथ चार से पाँच कटे हुए लहसुन की कलियाँ डाली है। इसे हम लोग थोड़ा सा दो मिनट के लिए बस भून लेंगे। दो मिनट बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दो मिनट हो चुके हैं। हमारा जो है लहसुन पिंक कलर आ चुका है। इसमें थोड़ी सी एक इंच कटी हुई अदरक और एक प्याज डाल रही हूँ मैं, मीडियम साइज़ का कटा हुआ बिल्कुल बारीक। इसे हम लोग दो मिनट के लिए भून लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दो मिनट हो चुके हैं। हमारी प्याज का कलर जो है थोड़ा सा चेंज हो चुका है, जैसे कि हम पिंक भी कह सकते हैं। ज़्यादा मैंने इसे फ्राई नहीं किया है। इसी के साथ दो कटी हुई हरी मिर्च मैं इसमें डाल रही हूँ। ये देखिए दो मिनट तक मैंने इसे भून लिया है।
एक मिनट ही कह सकते हो आप लोग, थोड़ा सा। और इसी के साथ अब मैं ये जो है ग्रेवी जो है हमारी ये डाल रही हूँ इसके अंदर। पालक की जो पीस लिया है मैंने, इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करके दो मिनट, दो से तीन मिनट के लिए हम लोग इसे भून लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दो से तीन मिनट मैंने इसे भून लिया है क्योंकि पहले से ही पालक पकी हुई है तो हमें इसे ज़्यादा कुक नहीं करना है। तो इसी के साथ नमक स्वाद अनुसार डालिए आप। मैं थोड़ा सा आधा टेबल स्पून जो है नमक डाल रही हूँ, आधा टेबल स्पून से भी कम ही है ये। और इसी के साथ भुना हुआ जो ज़ीरा आता है उसे क्रश किया है मैंने अच्छे तरीके से और वो डाल रही हूँ इसमें थोड़ा सा दो चुटकी भर। उसे अच्छे तरीके से हम लोग मिक्स कर लेंगे, देख सकते हो आप लोग, और एक मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो देखिए एक मिनट हो चुका है। इसी के साथ हमारी पालक जो है अच्छे तरीके से पक चुकी है। एक पाव पनीर लिया है मैंने। एक पाव में से थोड़ा सा दो तीन टुकड़े आप कह सकते हो, इसे मैंने तोड़कर इसमें डाल दिया है क्योंकि ये बहुत अच्छा टेस्ट करती है। और इसी के साथ बाकी दूसरा जो है पनीर वो भी मैंने सारा इसमें डाल दिया है। इसे मैंने भुना वगैरह नहीं है, पनीर को कच्चा ही डाला है, इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। तो ये देखिए दो मिनट तक मैंने इसे भून लिया है और माशाल्लाह हमारा पनीर जो है अच्छे तरीके से पक चुका है। इसी के साथ अब मैं डालूँगी अमूल का फ्रेश क्रीम थोड़ा सा जो छोटा वाला आता है उसमें से मैंने थोड़ा सा अमूल का फ्रेश क्रीम लिया है। इससे क्या है, एकदम क्रीमी फ्लेवर आता है। जैसे हम लोग रेस्टोरेंट में खाते हैं ना, सेम उसी तरीके से हमारा जो है पनीर बनकर रेडी होगा। बहुत टेस्टी और बहुत लाजवाब बनता है। तो इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है और बस एक मिनट तक ही मैंने इसे पका लिया है, देख सकते हो आप लोग। और हमारा पनीर बनकर रेडी है, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा बना है। तो अब बस हम इसे निकाल लेते हैं एक बाउल में और इसे तड़के की तैयारी करते हैं हम लोग। तो ये देखिए गैस पर मैंने छोटी कढ़ाई रखी है, उसके अंदर अमूल बटर डाल रही हूँ एक टेबल स्पून जितना, एक से डेढ़ टेबल स्पून जितना। और इसी के साथ मैं इसमें डालूँगी कटे हुए चार से <clears throat> पाँच लहसुन और बस इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी और दो मिनट के लिए भून लूँगी। तो ये देखिए दो मिनट बाद ये पिंक हो चुका है। इसी के साथ थोड़ी सी कलर वाली कश्मीरी लाल मिर्च मैंने डाली है। अब रेडी है तड़का। तो चलो अब हम इसे तड़का लगाते हैं। ये देखिए मैंने तड़का लगा लिया है और हमारा बिल्कुल परफेक्ट dhaba style कह सकते हो, रेस्टोरेंट स्टाइल कह सकते हो, पनीर बनकर रेडी है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले। देख सकते हो माशाल्लाह बहुत टेस्टी है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।